नमस्कार, मैं हूँ ज्योति। आपके अपने चैनल JYOTI KITCHEN में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज फिर एक नई रेसिपी बनाते हैं। चलिए शुरू करते हैं बनाना।
ये नाश्ता जितना देखने में सुंदर लग रहा है, उतना खाने में कहीं गुना ज़्यादा स्वादिष्ट है। आज मैंने अपने घर में इस नाश्ते को बनाया तो बहुत ही पसंद किया गया। तो फिर मैंने सोचा क्यों ना मैं आपके साथ भी इस रेसिपी को शेयर करूँ, जो फाइबर और विटामिन से भरपूर होने के साथ सिर्फ दो चम्मच तेल से बना वेट लॉस करने वाला super tasty gluten free millet से बना मज़ेदार सा नाश्ता बनाऊँ, जिसे आपको भी बेहद पसंद आए, जिसे आप लंच में भी दे सकते हैं और बनाने में बिल्कुल आसान हो। एक बार बनाएँगे तो हर बार इसी तरह बनाना चाहेंगे। तो देर किस बात की, प्लीज़ वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करें, बनाइए, बताइए कैसा लगा। चलिए शुरू करते हैं मज़ेदार सा हेल्दी टेस्टी बनाने में आसान मिलेट से बना बहुत ही बढ़िया पत्ता गोभी और ज्वार के आटे और स्प्राउट से बना यमी सा नाश्ता, जो झटपट से बनकर तैयार होगा। ये मैंने स्प्राउट लिया है, ये पोटली में बांधकर रख दिया था मैंने इसे भिगोकर और फिर बाद में पोटली में बांधकर। इसकी रेसिपी मैंने डाली हुई है किस तरह स्प्राउट करते हैं। अच्छी तरह इसे वॉश कर लिया था। अब मिक्सी के जार में डालेंगे। ये एक कप के करीब करीब है। इसे दरदरा सा पेस्ट बनाना है, इसे बिल्कुल महीन नहीं पीसना है इसे, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। अदरक का टुकड़ा, हरी मिर्च और लहसुन की कलियाँ मैंने डाली है, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। अब इसे बिना पानी के इसे पीस लेंगे, बिल्कुल दरदरा सा। बहुत ही हेल्दी नाश्ता बनने वाला है, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होगा। ये वेट लॉस रेसिपी है, एक बार ज़रूर बनाकर देखें, आपको बेहद पसंद आएगा। मेरे घर में तो बहुत पसंद किया गया, आपके घर में भी बहुत पसंद किया जाएगा। बिल्कुल दो चम्मच तेल से बनेगा, बहुत ही बढ़िया नाश्ता, विटामिन से भरपूर। ये देखिए मैंने बिल्कुल दरदरा सा पेस्ट बना लिया है। अब एक बोल में ट्रांसफ़र करेंगे इसे। आपको मेरी रेसिपी कैसे लगती है ज़रूर बताइए कमेंट बॉक्स में। और भी रेसिपी टिप्स मेरे चैनल पे आप देख सकते हैं। स्प्राउट कैसे करते हैं इसकी रेसिपी भी आप ज़रूर देखें मेरे चैनल पे, इसकी रेसिपी मैंने डाली हुई है। ये पत्ता गोभी ली है आधा कप, ये बहुत ही बढ़िया होती है, इससे स्वाद बहुत बढ़िया आता है। ये एक कप मैंने ये ज्वार का आटा लिया, ये ठंडा होता है, और वन फोर्थ कप ये बेसन लिया है। बेसन की जगह आप सूजी ले सकते हैं या सादा वाला आटा ले सकते हैं। बेसन से बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर, ये मसाले डालने से और भी बढ़िया टेस्ट आएगा, चटपटा खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। ये सौंफ लिए मैंने, क्रश करके डाली है थोड़ी। ज्वार का आटा ठंडा होता है तो गर्मियों में ज़रूर खाना चाहिए। ये हींग पाउडर डाला है, ये जीरा पाउडर, ये सफ़ेद वाले तिल, सफ़ेद तिल से नाश्ता बहुत ही बढ़िया क्रंची टेस्ट आता है और बनता भी बढ़िया है और देखने में भी सुंदर लगता है। अजवाइन ये क्रश करके डालेंगे, अजवाइन से बहुत बढ़िया टेस्ट आता है फ्रेंड, ज़रूर डालें। ये कसूरी मेथी थोड़ी क्रश करके डालेंगे, इसे मैंने भून लिया था हल्का सा, इसे कसूरी मेथी को। इससे स्वाद और भी बढ़िया बन जाता है बिना तेल घी के तवे पर, नमक स्वाद अनुसार। आप और भी वेजिटेबल इसमें मिला सकते हैं। पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे क्योंकि नमक डालने से पानी वैसे ही रिलीज हो जाता है पत्ता गोभी का। और स्प्राउट में भी थोड़ा सा हल्का सा पीसने से पानी मिल जाता है। अच्छा सा इसे सख्त सा भून लेंगे इसे और ऊपर से अच्छी तरह तेल लगा देंगे मसल मसल कर अच्छी तरह, और 10 मिनट रेस्ट होने के लिए रख देंगे। बहुत ही बढ़िया बनने वाला है नाश्ता, एक बार ज़रूर बनाकर देखें। ज्वार के आटे की और भी रेसिपी मैंने डाली हुई है। ज्वार के आटे का उत्तपम, बाटी वगैरह बहुत बार बनाई होगी, लेकिन इस बार इसकी इस रेसिपी को ज़रूर बनाकर देखें। सिर्फ दो चम्मच तेल से बनेगा, बच्चों के लंच बॉक्स में दे सकते हैं, आप ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं। बहुत बढ़िया हेल्दी नाश्ता बनता है। ज्वार का आटा तो ठंडा होता है, गर्मियों में ज़रूर खाना चाहिए। जिस तरह बाजरे का आटा सर्दियों के लिए खास होता है, उसी तरह ज्वार का आटा। पत्ता गोभी डालने से बहुत यम्मी टेस्ट आता है फ्रेंड। अब इसकी लंबे लंबे से इसकी मुठिया सी बनाएंगे, रोल बना लेंगे पहले इसके। बाइंडिंग में थोड़ी सी दिक्कत आती है क्योंकि ज्वार का आटा ग्लूटेन फ्री होता है, तो बाइंडिंग में थोड़ी दिक्कत आती है, इसलिए मैंने थोड़ा बेसन मिलाया है। आप चाहे तो सूजी या आटा कुछ भी मिला सकते हैं। इसी तरह सबके रोल कर लेंगे अच्छी तरह। पानी को मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है। अब इसे स्टीम देंगे 20 मिनट के लिए, जिससे ये फूल कर डबल हो जाएंगे और बिना सोडा ना बिना इनो के बनाएंगे इसे। बहुत ही बढ़िया हेल्दी नाश्ता बनेगा। ज्वार का आटा, पत्ता गोभी, स्प्राउट, ये खास चीज़ें इसकी। आपको ये नाश्ता कैसा लगा आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। अब मैंने ये छन्नी ली है, आपका तो जो भी आपके पास छन्नी हो उसमें रखें, थोड़ा दूर दूर रखें जिससे ये फूले तो एक दूसरे को चिपके नहीं, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। थोड़ा ऑयल लगा लिया था मैंने, और इसकी मुठिया बनाते समय भी, रोल बनाते समय मैंने हाथ में तेल लगा लिया था थोड़ा सा। पानी को गर्म होने के लिए रख दिया है मैंने। अब इसको स्टीम होने के लिए रख देंगे 20 मिनट के लिए, जिससे ये डबल हो जाए फूल कर।
प्लीज़ अगर मेरी रेसिपी पसंद आती है तो आप इसे लाइक करें, अधिक से अधिक दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर करें, नए तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें जिससे आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। इसमें कंजूसी न करें, ये सब फ्री में होता है। ये देखिए अच्छी तरह पक चुका है। ये टूथपिक डाल से बता बताती हूँ मैं आपको, बिल्कुल चिपका नहीं है। अब ठंडा होने के बाद इसके गोल गोल पीस काट लेंगे। इसका टेक्सचर देखिए कितना बढ़िया आया है। थोड़ा क्रम क्रम्बल सा होता है ये। ये बिल्कुल जालीदार बढ़िया सा बना है। आप इसे वैसे भी खा सकते हैं। बहुत बढ़िया टेस्टी बना है देखिए। जितना देखने में सुंदर लग रहा है उतना खाने में कहीं गुना ज़्यादा स्वादिष्ट और पौष्टिक है। अब दो चम्मच तेल डालेंगे इसमें। एक चम्मच, दो चम्मच, आप जितना डालना चाहें। बिल्कुल ज़रा सा तेल लगता है इसमें। अब इसमें राई डालेंगे तड़कने के लिए। कड़ी पत्ता, हरी मिर्च, सफ़ेद वाले तिल, कड़ी पत्ता ज़रूर डालें। ये हरी मिर्च डाली है मैंने लंबी लंबी काट के, जिस तरह ढोकले में आप छोंक लगाते उस तरह लगाएँ। इसे मुठिया बोल सकते हैं आप। हींग डाला है मैंने। ये सफ़ेद वाले तिल डाले ऊपर से, वैसे अंदर भी डाले थे। ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे बहुत बढ़िया कलर आएगा। अब इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे। फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे, नहीं तो ये जल जाएगा। अब इसमें जो कट की थी मुठिया वो डाल देंगे और अच्छी तरह जल्दी जल्दी मिक्स करेंगे हल्के हाथों से, क्योंकि मुठिया टूटे नहीं। ये ग्लूटेन फ्री होता है आटा, इसलिए थोड़ा सा ये टूटने का डर रहता है इसमें। पर बहुत ही खस्ता ये मुठिया बनती है। कैसी लगी मुठिया मुझे ज़रूर बताएँ कमेंट बॉक्स में। ये देखिए बहुत ही बढ़िया टेस्टी नाश्ता बनता है। कितना देखने में सुंदर लग रहा है, उतना खाने में कहीं गुना ज़्यादा स्वादिष्ट है। आप बच्चों के लंच बॉक्स में दें, कभी मेहमान आने पर बना सकते हैं। थोड़ा सा मैंने नमक डाल दिया है, वैसे अंदर भी नमक डाला था, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें फ्रेंड। रोज़ नई नई रेसिपी देखने के लिए JYOTI KITCHEN को फॉलो करें। थोड़ा हरा धनिया डाल दिया मैंने, हरा धनिया से बहुत बढ़िया स्वाद आता है। ये नींबू का रस, ख़ास तौर पर नींबू का रस ज़रूर डालें, इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। अब सर्व करते हैं प्लेट में। ये लीजिए बनकर तैयार हो गया। फाइबर विटामिन से भरपूर हेल्दी टेस्टी बनाने में आसान ज्वार के आटे का ग्लूटेन फ्री मिलेट से बनी रेसिपी, पत्ता गोभी से बनी और स्प्राउट से बनी। ये लीजिए हरा धनिया डालकर तैयार हो गया। आप सॉस के साथ या वैसे भी सर्व कर सकते हैं, चटनी के साथ, या वैसे एंजॉय कर सकते हैं। तो आप कब बना रहे हैं मुझे ज़रूर बताएँ कमेंट बॉक्स में। अब मैं आपको टेस्ट करके भी बताती हूँ कितना बढ़िया बना है। देखिए सॉस के साथ आप सर्व करेंगे मेहमानों को तो आपकी बहुत वाह वाही होगी। मिलते नई रेसिपी के साथ। Thank you.